प्राथना है अपना इस्थान ग्रेंड कर ले खड़ा कोई भी नहीं रहेगा विनन्ती है सभी से प्राथना है ठाकुर जी बहुत समय तक कुंज में बिराजेंगे आप सबको खूब आराम से दर्शन करने का उसर मिलेगा आप कृपा करके आसनस्त हो जाएं कृपा करें अब परमपुज्य श्री पारसर जी माराज जी के श्री मुख से भागवत जी के मंगल में श्लोकों का गान श्रिठाकुर जी के सन्मुख होगा और संत महापुरुष श्रिठाकुर जी के समीप पधारेंगे और वहीं पर फिर आगे का क्रम प्रारम होगा आप सब लोग अपना इस्थान ग्रेंड करें, पुज्य पाराशर जी महाराजी के श्रिमुक से बड़े सुन्दर भागवजी के श्लोकों का गान होगा दश्मसकंद के अंतरगत वैनु गीत और भी अनेका नेक सुन्दर भाव महाराजी गायन करेंगे, उसके बाद पुष्टी मारगी हवेली संगीत के बड़े सुन्दर स्रेष्ट कीरतन कार्प परम भगवदी श्री भगवती प्रसाजी गंधर्व वे पधारे वे उनके द्वारा बड़े सुन्दर हवेली संगीत में कीरतन पद का गान भी होगा, उसका भी आनंद हम लोगों क बैठे बैठे ही प्राप्त करना है जै जै राधा गोपाल जै जै आप लोग क्यो दर मुखर लोग बाता ना चाहता था कि ये प्रेवयो कहां से कैसे पहुंच के और अब कैसे इसका विकास हुआ है श्रीराधा गोपाल प्रभो से ये भी माखंचोर के पास से रनचोर के पास आए माखंचोर अब रण्छोड को रेजाने आये हैं पहले माक흔शोड को रेजाय था पुझि स्री महराजी की चरणोंगा प्रणाम आएए आज सभी भागात में अवगाहन करें नित्यप्रती अगर ये भागवजी के श्लोक चलते रहें चलते रहें चलते रहें तो वो घर है कि वरंदावन है पैचान नहीं पाऊँ ऐसी आगया है इसी कि एक पुट कुछ गीतों के द्वारा आप जी के आप प्रस्तुत होगा महाराजी से आगया गोवत्स जी महाराज से आगया कि आप शुपर देश्वाद पुट कि जैरी बंदावन वेहरी रान की जैए जैए स्रीश पिरान देखुत बाहिए जुझे आघने जुझे गरेदी निदा ने पते इसा आड़ा आपके आड़ाखि मैं करके के आड़ा आड़ाखि आड़ा चरंकमर्चन्मकरंगाय भक्त जनमानस निवासाय स्रीराँचंडाय डेयं सदा परिभवग्नम भीष्ट गोहं पीर्थास्पदंग शिवविरिंचे नुतंग शरंग भृत्यार्तिहं कनतपाल भवावद्धिकों तंग वंदे महापुरुस्ते चरणार विंडंग वंसे विभूस्त करान्न वनेर्दाः पीतां वरादरुण विंभ फलादरुस्था ओलेंदुसंदरमोः दरविंभ लेत्रां प्रिष्णात्परं किमपितात्पों वहं जानें नारायनं नमस्कृत्य नरंचैव नरोत्तमं देविं सरस्वतिं व्यासं ततो जय मुदे रहे नमहा पंकज नाभाय नमहा पंकज मालिने नमहा पंकज नेत्राय नमस्ते पंकज आंग्रें गुप्याद देत्वयक्रिटा वसितामतावर्थ याते दसास्रुकलिलान जनसं भ्रमाक्षं वक्त्रम्निनी अभयभावन आस्तितश्य सामाम बिमोह यती भीरप्यद बिभेती सामाम बिमोह यती भीरप्यद बिभेती एक बार हम समझेते हैं अरासण कोव् यार यंवास मिरा आप्सक्रिक्रिष्ण गोवी कळिंद हरी मुराडे त्रिक्ण दंधंग का नंड लोगंद बिमोड़ होलर की सी कळज़रें एनाथ नारा यणवा सुदेव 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 बिनाथ नारा यणवास देवा बिनाथ नारा यणवास देवा बुल्मन्सी मारे की जे दीरण जोर राय की जे पूजबाद स्री मलुक कीट के महराश्री तथा स्री राधारवनलाल जी के दरवार में सेवा परायन पूजबाद स्री पुनरीक जी महराज और हमारे इस भव्य दिव्य समायोजन के मुख्य मूल भूत आधार स्री गोवत्स जी महराज इन दोनों महापुरसों का विशेश रूप से यह अनुग्रह प्राप्त हुगा हम पर पुरेणा तो जैसा गभी विस्तार से आपको बताया स्री पुनरीक जी महराज ने परिणा स्रोत्र तो स्री पुनरीक जी महराज बने हम तो एक दो शलोक बीच बीच में कभी गुन गुना देते थे परन्तो आपने जब कहा कि राधार अरवन लाल जी को आपको कम से कम एक दो गहन्ते सुनाने हैं और ये दिब्वेश्लोकों के गायन का अब तो पूझ महाराश्री का संकेत हुआ कि संपूर भागवत को गाना है तो निश्चित रूप से जनोंने प्रेणा दी है वही मार्गदर्सन भी देंगे और निश्चित रूप से हमारा भी यह प्रयास होगा कि महाराश्री जी का वचन तवरित रूप से सार्थक हो और उनका अशिरबाद फली भूत हो इस देह को ठाकुर जी की ही बीणा मान करके जैसा अभी नारज जी के चरित्र में हमने प्रात्यकाल सुना था स्री गोबत्सी जी महराश के द्वारा ठाकुर जी ने नारज जी को प्रेरित किया और यह विस्तार श्रीमत भागवत का हो गया उसी प्रकार निश्यत रूप से पुझ महराश स्री जी की बाणी से प्रेणा प्राप्त होई है तो यह सरीर भी तो बीणा ही है पर बजाने वाले ठाकुर जी है हनुमान जी राम जी के बान है यही भात चलीव हनुमाना जिम अमो बान में अपनी सकती नहीं होती चलाने वाले की सकती होती है उसी प्रकार बीणा यह शरीर है और बजाएंगे ठागुर जी महराश जैसा चाहेंगे वैसा बज़वाले हमारे नारज जी की बीणा में क्या विसेस्ता है नारज जी अपने स्री मोग से वरणन कर रहे हैं व्य देवतत्ता वेमा वेडा देवतत्ता वेमा वेडा श्वर ब्रह्म पिभूसिता देवततता वेवा वेडा मुर्चयत्वा हरीकथा मुर्चयत्वा हरीकथा मुर्चयत्वा हरीकथा कायवारा सराम्यगं मुर्चयत्वा हरीकथा गायवारा सराम्यगं गायवारा सराम्यगं दिवाटर्ध आम्मां अंक प्रिश्यत्वा